अस्सलाम वालेकुम grade five my name is Sadaf and I am your computer teacher. Students, हम लोग पढ़ रहे थे यूनिट नंबर वन जिसका नाम है एवोल्यूशन ऑफ computers और इस यूनिट में हम लोगों ने पढ़ी history of computers. तो स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम लोग पढ़ने वाले हैं generations of computers. तो चलिए लेक्चर की तरफ। जी स्टूडेंट्स, तो लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने पढ़ी थी history of computers. हमने पढ़ा था कि किस तरह से 5000 ईयर्स पहले चाइनीज़ ने हमारे लिए एक पहला कैलकुलेटर बनाया था, जो कि क्या करता था, कैलकुलेशंस करता था। और वो क्या था स्टूडेंट्स? वो था एबेकस। और हमने देखा कि किस तरह उसमें एवोल्यूशन होती रही और 1834 में चार्ल्स बेबेज ने बेस रखी मॉडर्न computers की, ठीक है, किस तरह से डिफरेंस इंजन बनाकर, जिसको के बाद में एनालिटिकल इंजन का नाम दे दिया गया था। तो स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम लोग पढ़ने वाले हैं generations ऑफ the computer, ठीक है। तो हम लोग पढ़ेंगे कि computers कब बने थे और सबसे पहली जनरेशन कौन सी थी। तो स्टूडेंट्स, उसके बाद हम लोग देखेंगे कि बाकी की generations में किस तरह से एवोल्यूशन आया computers में, और हम देखेंगे कि आज computers हमारे पास किस कंडीशन में मौजूद हैं। तो स्टूडेंट्स चलिए देखिए, सबसे पहले हम लोग पढ़ने वाले हैं generations ऑफ the computers. तो स्टूडेंट्स, हम लोग पढ़ेंगे computers की फाइव generations के बारे में। First generation, second generation, third, fourth and fifth generation. तो स्टूडेंट्स, एक और चीज़ है नोटिस करने वाली कि जिस तरह से टेक्नोलॉजी में एवोल्यूशन आता रहा, उसी तरह से हमारे computers की जनरेशन चेंज होती रही। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहली जनरेशन में जो टेक्नोलॉजी यूज़ होती थी वो थी वैक्यूम ट्यूब्स, ठीक है। और second जनरेशन में टेक्नोलॉजी यूज़ की गई ट्रांजिस्टर्स, और third जनरेशन में third जनरेशन में यूज़ हुए इंटीग्रेटेड सर्किट्स। और स्टूडेंट्स, fourth जनरेशन जो कि हम लोग आज भी computers इस्तेमाल करते हैं स्टूडेंट्स, वो कौन से हैं? वो है fourth जनरेशन। और उसमें क्या यूज़ होता है? उसमें यूज़ होते हैं माइक्रो प्रोसेसर्स, ठीक है। और fifth जनरेशन जो कि फ्यूचर की जनरेशन है, उसमें हम लोग क्या यूज़ कर रहे हैं? उसमें हम लोग यूज़ कर रहे हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो स्टूडेंट्स चलिए देखते हैं कि फर्स्ट जनरेशन क्या थी और फर्स्ट जनरेशन के computers किस तरह के थे। जी स्टूडेंट्स, तो फर्स्ट जनरेशन देखिए, they were based on vacuum tubes. तो स्टूडेंट्स, फर्स्ट जनरेशन कौन सी टेक्नोलॉजी पर बेस्ड थी? वैक्यूम ट्यूब्स पर बेस्ड थी, ठीक है। वैक्यूम ट्यूब्स क्या करती थी स्टूडेंट्स? वैक्यूम ट्यूब्स ग्लास की बड़ी बड़ी ट्यूब्स होती थी जिनमें से हम लोग हवा को निकाल देते थे, ठीक है। हवा को निकाल देना या फिर किसी भी किस्म की गैस को निकाल देने का क्या मतलब होता है? उस ट्यूब में वैक्यूम क्रिएट कर देना, ठीक है। तो वैक्यूम ट्यूब्स में क्या होता था? वैक्यूम ट्यूब्स में किसी भी किस्म की हवा नहीं होती थी और ना ही कोई गैस होती थी। तो स्टूडेंट्स, वो वैक्यूम ट्यूब्स क्या करती थी? वो वैक्यूम ट्यूब्स करती थी इलेक्ट्रॉन्स को कंट्रोल, ठीक है। आगे देखिए, They were very expensive and big in size. तो स्टूडेंट्स फर्स्ट जनरेशन के Computer बहुत बड़े होते थे साइज में और बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव भी होते थे, लेकिन उनकी स्पीड क्या होती थी? उनकी स्पीड होती थी स्लो। देखिए, their speed was also slow. तो स्टूडेंट्स जो सबसे पहले कंप्यूटर्स बने थे उनकी स्पीड थी काफ़ी स्लो, जिस वजह से वो बहुत बड़े थे साइजेस में और बहुत एक्सपेंसिव भी थे। ठीक है, जिस तरह से हमारे पूरा कमरा होता है एक, उस कमरे में एक Computer पूरा आता था। तो स्टूडेंट्स देखिए एग्जाम्पल्स, हमारे पास एग्जाम्पल्स हैं U N I V A C one and E N I A C. तो स्टूडेंट्स E N I A C जो था वो दुनिया का पहला Computer था जो कि एक इलेक्ट्रॉनिक Computer था। ठीक है, मुझे पता है हम लोगों ने पहले भी हिस्ट्री में कंप्यूटर्स पढ़े हैं ना, लेकिन स्टूडेंट्स वो इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर्स नहीं थे। ये था दुनिया का पहला इलेक्ट्रॉनिक Computer. कौन सा था? E N I A C. ठीक है स्टूडेंट्स, तो U N I V A C का क्या मतलब है? यूनिवर्सल ऑटोमेटिक Computer. ठीक है, और उसी तरह से E N I A C का मतलब है electronic numerical integrator and computer. ठीक है स्टूडेंट्स, जरा अपनी स्क्रीन पर देखिए। जी स्टूडेंट्स, ये है U N I V A C. Ji students, ये साइज में काफी बड़ा है ना। जी स्टूडेंट्स, जिस तरह से ये साइज में इतना बड़ा है उसी तरह से ये बहुत एक्सपेंसिव भी था, क्योंकि इसमें हार्डवेयर बहुत ज़्यादा यूज़ होता था। तो स्टूडेंट्स ये स्पीड में भी काफ़ी स्लो थे। जी अब दूसरी पिक्चर देखिए। जी स्टूडेंट्स, ये क्या है? ये है E N I A C, जो कि था दुनिया का सबसे पहला Computer. जी स्टूडेंट्स, ये भी काफ़ी साइज में बड़ा है ना। जी इसकी स्पीड भी काफ़ी स्लो थी, बाकी जनरेशन से काफ़ी स्लो। तो स्टूडेंट्स चलिए देखिए नेक्स्ट जनरेशन। नेक्स्ट है हमारे पास second जनरेशन। Second जनरेशन के Computer कैसे थे देखते हैं। बेस्ड ऑन ट्रांजिस्टर्स। तो second जनरेशन के जो कंप्यूटर्स थे वो बेस करते थे ट्रांजिस्टर्स पे। ठीक है, अब वैक्यूम ट्यूब्स यूज नहीं होती, लेकिन अब क्या यूज होते हैं? अब यूज होते हैं ट्रांजिस्टर्स। ट्रांजिस्टर्स क्या होते थे? ट्रांजिस्टर स्टूडेंट्स सेमीकंडक्टर होते थे जो कि इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो को कंट्रोल करते थे। ठीक है, आगे देखिए। They were smaller in size, faster and cheaper. तो स्टूडेंट second जनरेशन के Computer बनिस्बत फर्स्ट जनरेशन के क्या होते थे? साइज में भी छोटे हो गए थे और स्पीड में भी फास्टर हो गए थे और एक्सपेंसिव भी उतने नहीं थे जितने फर्स्ट जनरेशन के Computer थे। यानी कि स्टूडेंट्स ये चीप भी थे, स्मॉलर भी थे और फास्टर भी थे। आगे देखिए, जी स्टूडेंट्स, ये क्या यूज करते थे? They used assembly language. तो स्टूडेंट्स, पहली जनरेशन के computers क्या यूज करते थे? They used machine language. और मशीन लैंग्वेज क्या होती है? मशीन लैंग्वेज होती है बाइनरी लैंग्वेज, यानी कि जीरो और वन की लैंग्वेज, जो कि सिर्फ Computer समझ सकते हैं स्टूडेंट्स, हम इंसान नहीं समझ सकते। लेकिन second जनरेशन में क्या इंट्रोड्यूस करवाया गया था? Second जनरेशन में इंट्रोड्यूस करवाई गई थी असेंबली लैंग्वेज, जो कि क्या करती थी स्टूडेंट्स, हम इंसानों को अलाउ करती थी कि हम computers को प्रोग्राम कर सकें। ठीक है, असेंबली लैंग्वेज में कुछ इंग्लिश के वर्ड्स यूज होते थे ताकि हम इंसान आसानी से समझ सकें और हमें Computer को प्रोग्राम करने में आसानी हो सके। ठीक है, लेकिन स्टूडेंट्स Computer असेंबली लैंग्वेज को नहीं समझ सकता, इसीलिए हम लोग यूज करते थे एक कंपाइलर जो कि असेंबली लैंग्वेज को चेंज कर देता था मशीन लैंग्वेज में। ठीक है, आगे देखिए, नेक्स्ट देखिए एग्जाम्पल IBM 1401। तो स्टूडेंट्स अपने स्क्रीन्स पर देखिए। जी स्टूडेंट्स, ये जो पिक्चर आप लोगों को नजर आ रही है ये एक Computer है second जनरेशन का, जो कि कौन सा Computer है? IBM 1401। ठीक है, तो स्टूडेंट्स इस तरह के computers यूज होते थे second जनरेशन में, जो कि बेस करते थे ट्रांजिस्टर्स पर। और इनमें कौन सी लैंग्वेज यूज होती थी? इनमें लैंग्वेज यूज होती थी असेंबली लैंग्वेज। जी स्टूडेंट्स, तो चलिए थर्ड जनरेशन पढ़ते हैं क्या है। जी स्टूडेंट्स, तो थर्ड जनरेशन देखिए। Third generation was based on integrated circuits. तो स्टूडेंट्स सबसे पहली जनरेशन में हमने क्या यूज किया था? वैक्यूम ट्यूब्स यूज की थी। और second जनरेशन में हम लोगों ने यूज किए थे ट्रांजिस्टर्स। ठीक है, अब थर्ड जनरेशन में हम लोग यूज कर रहे हैं इंटीग्रेटेड सर्किट्स। इंटीग्रेटेड सर्किट्स क्या थे students? Integrated circuit basically transistors पर ही बेस करते थे। एक इंटीग्रेटेड सर्किट पर थाउजेंड्स ऑफ ट्रांजिस्टर्स और कैपेसिटर्स हो सकते थे, जो कि क्या करते थे? इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो को कंट्रोल करते थे। चलिए स्टूडेंट्स आगे देखिए। They were smaller in size and more efficient, यानी कि थर्ड जनरेशन के Computer पहली दोनों जनरेशन से ज्यादा स्मॉलर थे और ज्यादा फास्टर थे। ठीक है स्टूडेंट्स, आगे देखिए। Keyboard and monitors were used for input and output. तो स्टूडेंट्स थर्ड जनरेशन के computers पहले computers थे जिनमें के कीबोर्ड और मॉनिटर को यूज किया गया था। कीबोर्ड को क्यों यूज किया जाता था? कीबोर्ड को यूज किया जाता था इनपुट देने के लिए, और मॉनिटर यूज होता था हमारी उस इनपुट की प्रोसेसिंग के रिजल्ट्स को देखने के लिए। ठीक है, रिजल्ट्स देखने के लिए यानी कि उसकी आउटपुट को देखने के लिए। तो स्टूडेंट्स एग्जांपल्स देखिए, IBM 360 and Apple 2C। तो स्टूडेंट्स जरा अपनी स्क्रीन पर देखिए। जी, ये Computer जो आप लोगों को नजर आ रहा है स्टूडेंट्स, ये क्या है? ये है IBM 360, जो कि कौन से computers हैं? थर्ड जनरेशन के computers हैं। जी, second पिक्चर देखिए।
जी स्टूडेंट्स, ये भी थर्ड जनरेशन में यूज होने वाले कंप्यूटर्स हैं और इनका नाम क्या है? ये है एप्पल टू सी। स्टूडेंट्स, इन कंप्यूटर्स को बनाया था कंपनी एप्पल ने और जो पहले कंप्यूटर हम लोगों ने देखा था IBM 360, वो कौन सी कंपनी ने बनाया था? वो बनाया था IBM ने। चलिए नेक्स्ट देखिए। जी स्टूडेंट्स, तो नेक्स्ट जनरेशन है फोर्थ जनरेशन। ठीक है, थ्री जनरेशन हम लोगों ने अभी तक पढ़ ली हैं और हमने देखा कि किस तरह से कंप्यूटर की एवोल्यूशन होती आ रही है जनरेशन बाय जनरेशन। तो स्टूडेंट्स देखिए फोर्थ जनरेशन में क्या है? जी, fourth generation was based on LSI and microprocessors. Ji students, LSI क्या है? LSI है लार्ज स्केल इंटीग्रेटेड सर्किट्स। ठीक है, इसमें यूज होते थे लार्ज स्केल इंटीग्रेटेड सर्किट्स और माइक्रो प्रोसेसर्स। पहले देख लेते हैं माइक्रो प्रोसेसर क्या होता है। तो students, integrated circuits that contained millions of transistors were called microprocessors. तो स्टूडेंट्स, माइक्रो प्रोसेसर क्या होते हैं? ऐसे इंटीग्रेटेड सर्किट्स जिनके ऊपर होते हैं millions of transistors. Again microprocessor भी बेस करता है इंटीग्रेटेड सर्किट्स और ट्रांजिस्टर्स पे, जो कि हम लोगों ने यूज किए थे सेकेंड जनरेशन में और थर्ड जनरेशन में। तो स्टूडेंट्स, आप लोग कह सकते हैं कि माइक्रो प्रोसेसर्स क्या हैं? अपग्रेडेड वर्जन है इंटीग्रेटेड सर्किट्स का, जो कि हम लोगों ने यूज किए थे थर्ड जनरेशन में। आगे देखिए जी, it enable to fit millions of components on a small chip. तो स्टूडेंट्स, माइक्रो प्रोसेसर क्या है? माइक्रो प्रोसेसर है एक बहुत ही छोटी चिप जो कि क्या करती है, अपने ऊपर मिलियंस ऑफ कंपोनेंट्स रखती है। ठीक है, जरा स्क्रीन पर देखिए, ये जो पिक्चर आप लोगों को नजर आ रही है स्टूडेंट्स, ये एक छोटी सी चिप है, है ना जी, ये है माइक्रो प्रोसेसर। जी स्टूडेंट्स, ये माइक्रो प्रोसेसर हमारे पूरे कंप्यूटर सिस्टम को कंट्रोल करता है। जी स्टूडेंट्स, तो ये कंप्यूटर जो फोर्थ जनरेशन के कंप्यूटर्स हैं, ये कंप्यूटर्स वो हैं जो कि हम लोग आज भी इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, हमारे घरों में जो पीसीज होते हैं और जो हमारे लैपटॉप्स वगैरह होते हैं, हमारे कंप्यूटर लैब्स में जो पीसीज होते हैं स्टूडेंट्स, वो क्या है? वो है फोर्थ जनरेशन कंप्यूटर्स जो कि बेस करते हैं माइक्रो प्रोसेसर्स पे। ठीक है, इनमें क्या होता है स्टूडेंट्स, इनमें इनपुट, आउटपुट और प्रोसेसिंग के फंक्शंस परफॉर्म होते हैं। और कौन-कौन करता है ये फंक्शंस परफॉर्म? इनपुट परफॉर्म होती है इनपुट डिवाइसेस के जरिए, और इनपुट डिवाइसेस कौन-कौन सी हैं? कीबोर्ड, माउस वगैरह। ठीक है, और स्टूडेंट्स प्रोसेसिंग कहाँ होती है? प्रोसेसिंग होती है इस माइक्रो प्रोसेसर में जो कि है एक छोटी सी चिप। और स्टूडेंट्स आउटपुट, आउटपुट हम लोगों को किस तरह से नजर आती है? आउटपुट हमें यूजुअली नजर आती है मॉनिटर की स्क्रीन पर या फिर प्रिंटर के जरिए। प्रिंटर के जरिए हम लोग पेपर पर आउटपुट लेते हैं हमारे प्रोसेस की। ठीक है, तो स्टूडेंट्स एग्जांपल्स देखिए। एग्जांपल्स क्या है? Computers using Intel 4004 and Intel 8080।
तो स्टूडेंट्स इंटेल 4004 क्या है? ये है माइक्रो प्रोसेसर और इंटेल 8080 क्या है स्टूडेंट्स? ये भी है एक माइक्रो प्रोसेसर। ज़रा अपनी स्क्रीन पर देखिए। जी स्टूडेंट्स, ये Computer सिस्टम जो आप लोगों को नज़र आ रहा है आपकी स्क्रीन पर, ये कौन सी जनरेशन का Computer है? स्टूडेंट्स, ये है फोर्थ जनरेशन का Computer. ठीक है, हम लोग आज भी इस Computer सिस्टम को यूज़ करते हैं। आगे देखिए स्टूडेंट्स, नेक्स्ट जनरेशन कौन सी है? जी स्टूडेंट्स, तो लास्ट जनरेशन देखिए कौन सी है। हमारे पास लास्ट जनरेशन है फिफ्थ जनरेशन। तो स्टूडेंट्स, हम लोगों ने देखा कि आज तक हम लोग कौन से computers यूज़ कर रहे हैं? हम लोग फोर्थ जनरेशन के computers अभी भी इस्तेमाल कर रहे हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि फिफ्थ जनरेशन के computers हमारा फ्यूचर है। आगे देखिए students, latest generation of computers. तो स्टूडेंट्स, ये है अभी तक की लेटेस्ट जनरेशन। ठीक है, इसके बाद फिलहाल कोई जनरेशन नहीं आई है, लेकिन ये भी अभी अंडर डेवलपमेंट है। आगे देखिए students, it is based on artificial intelligence. तो स्टूडेंट्स, फिफ्थ जनरेशन में जो टेक्नोलॉजी यूज हो रही है वो क्या है? वो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। आगे देखिए, this is still under development. Ji students, जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये है हमारे computers का फ्यूचर और ये अभी भी अंडर डेवलपमेंट है, इस पर अभी भी डेवलपमेंट हो रही है। आगे देखिए students, they are most efficient than all of the generations. तो स्टूडेंट्स, अभी तक हम लोगों ने जितनी जनरेशंस पढ़ी हैं, फिफ्थ जनरेशंस के Computer हैं, उन सब में सबसे ज्यादा एफिशिएंट। जी आगे देखिए स्टूडेंट्स, एग्जाम्पल्स हैं रोबोट्स। तो स्टूडेंट्स, आप लोगों ने रोबोट्स के बारे में सुना है ना? रोबोट्स क्या होते हैं, जरा स्क्रीन पर देखिए। जी स्टूडेंट्स, ये है एक रोबोट और हम लोगों ने इस टेक्नोलॉजी को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्यों कहा है? इंटेलिजेंस क्या होती है स्टूडेंट्स? इंटेलिजेंस होती है समझदारी और अक्लमंदी। तो स्टूडेंट्स, इंटेलिजेंस होने के लिए हमारे पास क्या होना चाहिए? ब्रेन होना चाहिए, जो कि हम इंसानों के पास है और मशीन्स के पास नहीं होता है। ठीक है, लेकिन स्टूडेंट्स, हम अपनी मशीन को एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस दे रहे हैं। आर्टिफिशियल का मतलब क्या होता है? आर्टिफिशियल का मतलब होता है जो कि ऐसी चीज़ जो कि रियल नहीं है। तो स्टूडेंट्स, ऐसी इंटेलिजेंस जो कि रियल नहीं है वो क्या है? वो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो स्टूडेंट्स, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर काम करते हुए computers हमें समझ भी सकते हैं, हमारी बात को समझ सकते हैं, हम लोग जिस तरह से बोलते हैं उस चीज़ को समझ सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो रोबोट्स क्या करते हैं? रोबोट्स हमारी इंस्ट्रक्शंस पर अमल करते हैं, हमें सुन सकते हैं, हमें समझ सकते हैं, क्योंकि वो उसके लिए प्रोग्राम्ड होते हैं। ऐसा नहीं कि हम लोगों ने उनमें कोई ब्रेन फिट कर दिया है, ऐसा नहीं है स्टूडेंट्स। ये सिर्फ इसलिए है क्योंकि हम लोगों ने उनको इस तरह से प्रोग्राम्ड कर दिया है कि वो हमें समझ सकें और हमें सुन सकें।
तो स्टूडेंट्स फोर्थ जनरेशन तक कंप्यूटर्स में ये कैपेबिलिटी नहीं थी, लेकिन फिफ्थ जनरेशन के जो कंप्यूटर्स हैं जो आ रहे हैं और जो आएंगे, तो स्टूडेंट्स उनमें ये कैपेबिलिटी होगी। किस चीज़ की कैपेबिलिटी होगी? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की। तो स्टूडेंट्स ये है ना बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ जी। तो स्टूडेंट्स इसी के साथ हमारा आज का लेक्चर ख़त्म होता है और नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग पढ़ने वाले हैं टाइप्स ऑफ कंप्यूटर्स। तो स्टूडेंट्स तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।